Hello and Jai student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. हाँ, आप है मेरे राइजिंग स्टार्स और आपने कहा हमने बनाया, आपने कहा सर ट्रेजर चेस्ट की I remember I remember poem को क्लियर करिए। तो चलिए, ये एक बहुत ही टचिंग, सेंटिमेंटल और रिफ्लेक्टिव वर्स है बाय थॉमस हुड। हाँ, थॉमस हुड एक ब्रिटिश ऑथर, ह्यूमरिस्ट और प्ले राइटर थे और इन्होंने बहुत सारी ऐसी मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स के लिए एडिटिंग का भी काम किया। और इस पोएम को आप जब सुनेंगे तो आपको अपना बचपन याद आ जाएगा। आपसे पूछूंगा कि क्या आपने अपने उस बचपन की फोटोग्राफ को देखा है जिसमें आप अपने मदर की गोद में हैं, आप किसी झूले में झूल रहे हैं, आप कहीं पार्टी या सेलिब्रेट कर रहे हैं। वो फोटो बचपन का आपने देखा होगा तो वो आपको बहुत ही खुशी दे रहा होगा। आप अपने उस बचपन के ड्रेस में जिसमें आप खेल रहे होंगे मट्टी में, वो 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 यादें, वो दिन आपको बहुत प्यारे लग रहे होंगे। तो वो वही याद, वही प्यार, वही रिफ्लेक्शन, वही नॉस्टैल्जिया है इस इस पोम में। तो आइए समझते हैं I remember I remember मतलब मुझे याद है, मुझे याद है। आइए देखते हैं कि क्या है इस पोएम, इस पोम के अंदर का एक एक लाइन का वर्स। तो I remember I remember the house where I was born. तो थॉमस हुड ये ये पोम अपने ऊपर कर रहे हैं और उन्हें अपनी बचपन का घर याद आ रहा है जहां वह पैदा हुए थे। तो इसीलिए ये एक नॉस्टैल्जिक पोएम है, याद दिला रही है उसके बचपन का वो घर, वो सीन जहां पर वो वो पैदा हुए थे और वहां की क्या यादें हैं। The little window where the sun came peeping in at the morn. आप इमेज भी देख पाएंगे। तो मॉर्निंग में सूरज ऐसा लगता था मानो कि कमरे से अंदर झांक रहा है। आप इमेज में भी देख पाएंगे। और उसे ये ये सीन याद आ रहा होता है बचपन का। क्यों? क्योंकि सन की, नेचर की एक एबिलिटी है क्या कि टाइम पर ही आना और टाइम पर ही जाना। तो इसी लाइन को उन्होंने इस तरीके से बताया है, he never came a wink too soon. या ही कौन है? सन को ही कह रहे हैं वो, ठीक है। ही रिप्रेजेंट्स here सन। तो सन एक विंक, विंक मतलब था पलक झपकना, तो एक पलक झपने जितना भी लेट नहीं आता था। It was always punctual in setting in. Early morning rising of the sun and and nor brought too long a day. और न तो कभी क्या होता था, दिन बहुत लंबा घिसता था। तो setting of the sun and rising of the sun was always in time.
तो ये ये नेचर की देखिए पहचान है। But now I often wish the night had borne my breath away. ये बहुत कॉन्ट्रास्टिंग लाइन है। कहां बचपन में वो सन को देखिए, कहां वो हैप्पीनेस की बात कर रहा था, कहां वो ब्राइटनेस पॉजिटिविटी की बात कर रहा था, और इसी में ही कॉन्ट्रास्ट आ गया। कॉन्ट्रास्ट ये आ रहा है कि अब उसे, जो कि वो अब अब वो बच्चा नहीं है, अब थॉमस हुड एक ग्रोन अप मैन है, एडल्ट है, तो उसे महसूस होता है कि जो रातें हैं वो मेरी ब्रेथ ले जाएं। So he is now hopeless. आज वो नाउम्मीद है अपनी लाइफ से, अर्थात वो खुश नहीं है अपनी जिंदगी से, क्योंकि वो बड़े होने पर एक जो जिम्मेदारियां हैं, जो जो प्रेशर्स हैं, टेंशन्स हैं, उसकी वजह से वो बहुत खुश नहीं है। इसीलिए वो वो रात के लिए क्या कहता है, अंधकार के लिए, नेगेटिविटी के लिए क्या कहता है, काश यह रात, ये, ये इसका नेगेटिव थॉट्स है, काश क्या हो, रात की तरह क्या हो जाए, मैं भी चला जाऊं। I often wish the night had borne my breath away, मतलब रात में ही मैं क्या करूं, समाप्त हो जाऊं, मेरी जिंदगी खत्म हो जाए। I remember, I remember the roses red and the white. अब फिर से वापस आता है, कॉन्ट्रास्ट करता है, उसे roses, colourful roses, specially red and white roses उसे याद आ रहे होते हैं बचपन के। क्यों? वाइब्रेंट कलर्स क्या करते हैं, हमारी आंखों को अट्रैक्ट करते हैं। ये ये रोज नेचर ऑफ हमारे पास आसपास में नेचर में पाए जा रहे हैं, तो वो हमें हमेशा क्या करते हैं, हमें अट्रैक्ट करते थे। और कुछ रोज और भी कुछ फ्लावर्स हैं, the violets and the lilac cups. ये रहे वॉयलेट्स और ये रहे लिलियक कप्स, ये दोनों ही, हाँ, ये दोनों ही फ्लावर्स हैं जो ब्राइट कलरफुल हैं, और ऐसा लगता है मानो कि ये फ्लावर्स क्या कर रहे हैं, लाइट दे रहे हैं। Those flowers made of light, as if it appears that they had light of their own. तो ये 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 मेमोरीज जो हैं वो बचपन की यादें हैं विद द नेचर। तो ये, ये पोएम, ये पोम जो है हमें नेचर के साथ कनेक्ट करती है। जब हम छोटे थे हम नेचर से ज्यादा कनेक्टेड थे, शायद आज गैजेट से ज्यादा कनेक्टेड हैं, पर बचपन में हम हम नेचर से ज्यादा कनेक्टेड थे। आइए, the lilacs where the robins built and where my brothers my brother sat. एक और इसका मेमोरी का एक पार्ट है इनकी, जब ये छोटे बचपन में रॉबिन्स को, रॉबिन आप देखा होगा, रॉबिन एक बर्ड है जो जो कि क्या करती है, नेस्ट बिल्टअप कर रही है। तो बचपन में चिड़ियाओं के घोंसले देखने का, तो the lilacs where the robins built, lilac वो पेड़ है, लिलियक वो ट्री है जिसपे रॉबिन्स अपने घोंसले बनाती है। और अब एक और साथ में कॉन्ट्रास्ट है, और वो कॉन्ट्रास्ट है उसके भाई का। इसको अपने बचपन में अपने ब्रदर की भी याद आ रही है जिसके साथ वो खेला करता था।
तो क्या लिखा है? And where my brother sat. तो उसे अपने बचपन के यस दिनों में अपने भाई के साथ याद आ रहा है। क्या किया था उसके भाई ने? The laburnum on his birthday, the tree is living yet. Again ये फिर एक कॉन्ट्रास्ट आ जाएगा कि जो भाई है जिसने इसके बर्थडे पर लेबर्नम ट्री को प्लांट किया था। आप स्क्रीन पे लेबर्नम ट्री भी देख पाएंगे, एक येलोइश गोल्डन येलोइश कलर के फ्लावर्स वाली ये ट्री होती है, एक बुशी ट्री होती है। तो ये ट्री इसके बर्थडे में प्लांट की गई थी। हाँ, a tree was planted on his brother's birthday and the tree is living. देखिए आगे ट्री is living, तो कॉन्ट्रास्ट ये है, शायद शायद वो ब्रदर अब नहीं रहा, क्योंकि ट्रीज की लाइफ बहुत लॉन्ग होती है। Nature again is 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 there, तो नेचर से कितना वो इन्फ्लुएंस्ड है अपने चाइल्डहुड से, ये बता रहा है। I remember I remember where I used to swing. अब उसे बचपन के वो झूले याद आ रहे हैं। मैंने जरूर कहा कि आप भी अगर बचपन में झूले होंगे झूला, तो वो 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 जो स्विंग में झूलने के जो मजे हैं, है ना, जिसमें हमारे बाल उड़ रहे होते हैं, बहुत बहुत मजा आ रहा होता है। इमेजिन करके देखिए वो सीन। तो उसे याद आता है बचपन के वो खेल याद आते हैं, बचपन के वो स्विंग्स में झूलना याद आता है। और क्या करता है, इसी इसी स्विंग के साथ जुड़ी एक और याद है कि and the thought the air must rush as fresh to the swallows on the wing. तो उसे स्विंग में जो झूलने में, स्विंग के झूला झूलने में जो उसे एयर की ब्रेथ मिल रही है, वो जो जो उसे सांसें मिल रही है, जो हवा उससे मिल रही है, वो उसे उतनी ही फ्रेश एयर मिलती है जितनी कि स्वॉलोज की मिलती है जब वो बहुत हाइट्स में उड़ती हैं। स्वॉलोज एक टाइप की बर्ड्स होती है ना, तो वो विंग्स में बहुत ऊंची ऊंची उड़ान उड़ती है, तो उसीलिए he felt that fresh air. वो स्विंग्स का झूलने का मजा ही कुछ और है। तो उसे बर्ड्स के फ्लाइट से कंपेयर करता है, जैसा कि हाई एल्टीट्यूड्स में बर्ड्स फ्लाई करती हैं एयर्स में, वैसा वो महसूस करता है जब वो स्विंग्स में रहता है, झूले में रहता है। बट फिर कॉन्ट्रास्ट है, चाइल्डहुड का कॉन्ट्रास्ट विद the adulthood के साथ है। क्या कॉन्ट्रास्ट है? My spirit flew in the feathers then. तो उस समय जब वो छोटा था, उसकी स्पिरिट्स भी, अर्थात वो मन से क्या कर रहा था, उन्हीं के साथ, बर्ड्स के साथ उड़ रहा था। स्वॉलोज से कंपेयर किया था उसने। और that is so heavy now. तो ये दैट कौन है? मेरी स्पिरिट। आज वही स्पिरिट जो पहले बचपन में आजाद हवाओं में उड़ रही थी स्पिरिट, आज वही स्पिरिट मेरी बेंट डाउन है। So the problems of adulthood, pressures and tensions of adulthood, ये शो करता है। तो आज वो इतना फ्री नहीं है, आज वो बर्डन्ड महसूस कर रहा है। एंड अब और, और आगे देखिए, कॉन्ट्रास्ट है हर बार। And the summer pools could hardly cool the fever on my brow. Brow इसे कहते हैं, the part above the eyebrow, ठीक है ना, ये, ये इस पार्ट को कहते हैं ब्रो, फोरहेड को कहते हैं ये, ये है ना। तो अब उसे महसूस होता है कि जो बचपन में वो पूल्स में एंजॉय करता था, स्विमिंग पूल्स में एंजॉय करता था, वो उस समय तो वो उससे बहुत कूल करते थे, बहुत मजे आते थे उसमें नहाने में। I am sure कि आपको भी बहुत मजा आता होगा जब आप पूल्स में जाते होंगे नहाने के लिए। बट आज जब वो एडल्ट हो चुका है, आज वो पूल्स क्या करेंगे, इसके फीवर को, फीवर मतलब होता है हैविंग हाई इमोशंस, बहुत सारी चिंताएं, बहुत सारे प्रेशर्स, चिंताएं उसके उसके दिमाग में भरी हुई हैं। तो एडल्टहुड की चिंताएं बहुत होती है ना। हाँ, आपके मदर फादर को भी बहुत सारी चिंताएं होंगी आपके लिए, आपके एजुकेशन के लिए, आपके बोर्ड के पेपर्स के लिए, आपके ग्रोन अप होने के लिए, आपके कैरियर के लिए, घर के लिए, और बहुत सारी अदर चिंताएं होती हैं उनके पास। तो उसीलिए वो इसीलिए वो याद करके कह रहा है कि जब मैं एडल्टहुड में हूं तो मेरे जो ब्रो का फीवर है, अर्थात मेरे ब्रो की जो इमोशंस हैं, I am caught up, हर समय किसी न किसी परेशानी में घिरा हुआ हूं मैं। ये परेशानियां वो समर कूल्स, समर पूल्स क्या करेंगे, ठंडा नहीं कर पाएंगे, अर्थात यहां का फीवर ठंडा नहीं होगा। I remember I remember the fir tree dark and high. और इसे बचपन की एक और याद आ जाती है, और वो है फर ट्री की। ये फर, एफ आई आर, ये एक तरह के कॉनिफरस ट्रीज होते हैं, पाइन फैमिली को बिलोंग करते हैं, और इनकी खास बात होती है कोन शेप्ड ट्रीज होती हैं। अक्सर हाई एल्टीट्यूड्स में, ऊंचे पहाड़ों में उगते हैं। इनकी लीव्स जो होती है नीडल लाइक होती हैं, तो ये ट्रीज क्रिसमस ट्री के जैसे नजर आती हैं। तो इसकी भी याद उन्हें बहुत है क्योंकि बहुत टॉल ट्रीज होती हैं। और क्या याद आता है, अब देखिए ट्रीज से जुड़ाव, नेचर से फिर जुड़ाव, क्या याद आता है बचपन का। अब उसे याद आता है कि I used to think their slender tops were close against the sky. ये तो फर ट्रीज बहुत टॉल ट्रीज होती हैं, ठंडे इलाकों में उगती है, तो उसे ऐसा लगता था कि फर ट्रीज इतनी टॉल होती हैं कि इसके टॉप्स, इसके ऊंचे वाले हिस्से लगता है आसमानों को छूते हैं। ऐसा लगता है मानो कि इस पे चढ़ करके हम आसमान में चले जाएंगे, स्वर्ग में चले जाएंगे। कहते थे ना स्वर्ग ऊपर है। जब हम छोटे थे तो ऐसा लगता था कि स्वर्ग ऊपर है, स्वर्ग जो है ऊपर है और चढ़ करके चले जाएंगे। तो ये बचपन के हमारे इग्नोरेंसेस थे, ये बचपन की हमारी कुछ ऐसी चीजें थी जो हमें खुशियां देती थी। परी कथाओं के बारे में हमने बचपन में जरूर सुना होगा, आपने और मैंने परियों के बारे में सुना था। तो क्या अब आपको कोई कहता है जब आप बड़े हो गए हैं कि परियां नहीं होती हैं, अब आपको पता भी है कि परी नाम की कोई चीज नहीं होती है। कहने के लिए पहले था कि स्वर्ग होता है, परियां होती हैं, है ना। अब आपको मालूम है ये सब बकवास बात है। तो ये इग्नोरेंस बचपन का एक तरह की खुशी देता था, पर आज एडल्टहुड में आज जब हम बड़े हो गए हैं तो वो इग्नोरेंस बल्कि अच्छा था उस समय, जब हमें अच्छी यादें थी, एक गुड फीलिंग्स आते थे। पर आज जब हम पता चल चुका है कि ऐसा हेवन नाम की कोई चीज ही नहीं है और ना तो ये पेड़ कभी स्वर्ग तक जाते हैं, तो ये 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 दिमाग से अब क्या हो गया है, जब वो हैप्पी थॉट्स थे वो खत्म हो गए। तो यही वो उसे दुख देते हैं। क्या? I used to think that their slender tops were close against the sky. बचपन में उसे लगता था कि पेड़ की ऊंचाई, पेड़ की ऊंची ऊंची ब्रांचेस आसमान में पहुंच जाती हैं। And it was a childish ignorance, but now it's little joy. Again contrast है। तो ये चाइल्डिश इग्नोरेंस जब तक था तब तक मैं खुश था, इस बात से खुश था कि स्वर्ग तो है। मैंने अपनी कहानी और जोड़ी थी इसके अंदर कि परियां तो हैं, यहाँ इसमें नहीं है इस फॉर्म में, पर मैंने जोड़ा कि हमें बचपन में पता है परियां है, बूढ़ी दादी है, नानी है, तो ये अच्छी यादें थी हमारे अंदर। पर अब ये सब खत्म। खास करके जो मैंने परी वाली बात बोली, तो अब तो आपको मालूम है परियां नहीं होती हैं, है ना, न राजा होते हैं न रानियां होती हैं। तो उन सब के बारे में हमने पढ़ा सुना था बचपन में, वो वो यादें अब क्या हो गई हैं, खत्म हो गई हैं। अब हम रियलिटी को जानते हैं, कोई हेवन हेवन कुछ नहीं होता ऊपर पर, है ना। तो it is now little joy. तो आज आज वो खुशी नहीं मिल रही है, बल्कि हम इग्नोरेंट थे तो ज्यादा अच्छा था। आइए और समझते हैं। To know I am farther off from heaven than when I was a boy. तो आज उसे इस बात का दुख है, जब वो यंग था, जब वो एक एक चाइल्ड था, एक बॉय था, तो उसे बहुत खुशी थी कि वो हेवन तक पहुंच सकता है या हेवन नजदीक है, इस पेड़ के तो ऊपर है बस हेवन। पर आज आज वो इग्नोरेंस उसे नहीं है, आज उसे नॉलेज है, पर आज मैंने कहा यह नॉलेज उसे दुख दे रही है। आज उसे स्टार्क रियलिटी पता चल चुकी है हमारी सोसाइटी की कि there is so much darkness, there is so much evil, there is so much pressures and tensions of the adulthood. तो इसका दुख है उसे आज। यही इस पोएम का पोएम का कंट्रास्ट भी है। तो this brings to the end of the very short poem I remember I remember. But you remember to subscribe the channel. And एक रिक्वेस्ट है, आप अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स को ये नहीं भेज रहे हैं, मेरे राइजिंग स्टार्स ऐसी गलती नहीं करेंगे। मैं आपके लिए बहुत मेहनत करता हूं इन कंटेंट्स को बनाने के लिए। ये सारे नोट्स और ये लाइन बाय लाइन मीनिंग्स भी मैं आपको शेयर कर दूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। हाँ, ये सब कुछ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन हम इस के, के डिस्क्रिप्शन को हम इस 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 वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। जाइएगा और उसे क्या करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलने वाली आपको ढेर सारी जानकारी। Bye, take care, God bless you.